किसान भाइयों, महिंद्रा पाँच सौ पचहत्तर D I X P plus इस ट्रैक्टर का हमने माइलेज टेस्ट भी करा और ऑनर हमारे साथ में है, जिस भाई का ट्रैक्टर है वो। इस ट्रैक्टर के बारे में मैंने बहुत बार सुना था कि बहुत ज़्यादा तेल ले रहा है या ऐसे वैसे, मैंने बहुत मतलब वीडियो देखे हैं तो उसके अंदर ऐसा बताया गया। तो भाई से स्पेशली पूछते हैं, भाई साहब सबसे पहले तो आप अपना नाम बताइए।
जी मेरा नाम है अशोक भाई जोईता भाई पटेल।
हम्म हम्म। कितने सालों से ये ट्रैक्टर आप चला रहे हैं?
ये महिंद्रा का पाँच सौ पचहत्तर पाँच छः साल से चला रहा हूँ।
हाँ, पहले यही था, पहले ये तो अभी आया ना।
पहले यही था जो इसमें दूसरा वर्जन आता था, ये नया है।
हाँ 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 सिम, सिंपल वाला, ठीक है।
हाँ सिंपल वाला था, ये ये सब एक्स वाला है।
हाँ, तो कैसा रहा इसका रिजल्ट वगैरह?
ये अच्छा है, उससे तो अच्छा है।
अच्छा, एवरेज में कैसा रहा?
एवरेज में तो अभी देखा साठ लीटर खाया है पूरी रेस, मतलब पूरा सोलह सौ आर पी एम पे चला के देखा है।
हाँ, ठीक है ना।
हम्म।
जैसे मैंने कोई दिक्कत वगैरह आपको आज तक ऐसा आया कि इसके अंदर ये ये हम्म
नहीं, ऐसी कोई इसमें कोई दिक्कत नहीं है। हाँ एकदम परफेक्ट काम करता है।
चलाने में वगैरह है ना?
हम्म, चलाने में और खेत में जोताई करते हैं और सब कुछ काम अच्छा ही है।
जैसे डीजल का एवरेज तो हमें परफेक्ट रखा, हमने मैसी का भी निकाला, दूसरे ट्रैक्टर का भी निकाला, तो उस हिसाब से इसका पाँच लीटर आया।
हम्म।
उनका जब उनका जब जैसे बयालीस एच पी का आता है साढ़े चार लीटर, तो ये सैंतालीस एच पी ट्रैक्टर है बराबर, तो उस हिसाब से काम भी करता है।
पाँच लीटर। हम्म। सैंतालीस है। काम अच्छा करता है, ज़्यादा करता है, टाइम कम लेता है, वो जुताई भी जैसी चाहे जैसी कर सकते हैं हम, नहीं तो फिर दब जाता है ट्रैक्टर।
हम्म, आपको को हम्म हम्म ट्रॉली वगैरह के अंदर कैसा परफॉर्मेंस?
हम्म ट्रॉली में एकदम अच्छा है।
हम्म, चलो,
हाँ कहीं दबता नहीं है, चाहे जितना भी रेतीला मार्ग हो, अच्छे से काम करता है।
हाँ हाँ ठीक है।
हम्म।
और कोई जनरल कोई दिक्कत आज तक खरीदने के बाद?
नहीं, आज तक कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म हम्म
हम्म, इसीलिए तो वो पाँच सौ पचहत्तर दे के ये फिर पाँच सौ पचहत्तर लिया।
तो अगर कोई किसान लेना चाहता है तो वो ले सकता है?
हाँ, तो वहाँ ले सकता है, सबसे अच्छा ट्रैक्टर है।
हाँ, अच्छा अच्छा।
हम्म।
तो मैंने तो इसके बारे में थोड़ा बहुत बुराई सुनी थी कहीं पर, तो ऐसा भी होता है कि कहीं पर ऐसे वीडियो भी बनाते हैं जो कि किसी किसी न किसी मकसद से बनाते हैं, ठीक है।
हाँ।
लेकिन यहाँ पर जो ऑनर है उसका भी कहना है कि पाँच सौ पचहत्तर सही है, हमने माइलेज भी टेस्ट करा इसका, तो पाँच लीटर बैठ रहा है एक घंटे का, बराबर, तो परफेक्ट है एवरेज हमारी ज़मीन के हिसाब से परफेक्ट है।
हाँ ज़मीन भी ये रेतीली ज़मीन है।
हाँ, रेतीली ज़मीन में थोड़ा रहता है, तो इस हिसाब से माइलेज वगैरह भी सही आया। और सैंतालीस एच पी का ट्रैक्टर है, जैसे इसे हम 2000 आरपीएम पे दौड़ा के चला रहे हैं तो फिर माइलेज में फ़र्क पड़ेगा ही, क्योंकि इसकी पूरी ताकत लगती है, इसके अंदर जितनी ताकत है वो लगेगी, ठीक है। तो भाइयों पाँच सौ पचहत्तर किसानों को अगर कोई किसान है, बड़ा किसान है, उसे ख़रीदना है तो वो ख़रीद सकता है। जैसे ज़्यादातर ज़्यादा एचपी वाला ट्रैक्टर कौन खरीदता है, या तो बड़ा किसान है या फिर ज़्यादा काम करना है तो वो ख़रीदता है, ठीक है, तो खरीद सकता है, कोई भी दिक्कत नहीं है। तो भाइयों इस वीडियो के अंदर बस इतना ही, धन्यवाद। जय जवान जय किसान, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। जय हिंद जय भारत।